Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हो कि मेरे चैनल पर आपको English Grammar से रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड कराए जाते हैं। आज की इस वीडियो लेक्चर में मैं आपके लिए लेकर के आया हूं कुछ ऐसे ConfusingWords, या दोस्तों ऐसे कंफ्यूज करने वाले वर्ड्स जो या तो देखने में हमें सेम लगते हैं या फिर उनका प्रोनाउंसिएशन करने में हमें वो सेम दिखाई देते हैं या बोलने में हमें सेम लगते हैं। तो आज हम बात करेंगे ऐसे ही कुछ ConfusingWords का। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के बटन को हिट करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर सेलेक्ट कर लेना, ताकि चैनल पर जब भी कोई English Grammar का वीडियो लेक्चर प्रोवाइड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों पर पहुंच जाया करे और आप उसमें आने वाली इंग्लिश नॉलेज का सबसे पहले लाभ ले पाए करें। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए, हमारे सामने दो ConfusingWords हमारे सामने आ चुके हैं। पहला वर्ड है एड और दूसरा वर्ड भी है, बोलने में प्रोनाउंसिएशन करने में सेम दिख रहा है एड, लेकिन पहले वाले वर्ड जो एड है उसका मतलब होता है विज्ञापन या प्रचार, और दूसरा वाला जो वर्ड है उसका मतलब है एड यानी कि जोड़ना या मिलाना। Second pair of confusion words है हमारे सामने बर्थ एंड सेकंड भी उसके सामने दूसरा दिया है वो बर्थ। पहला वाला जो बर्थ है वो है BIRTH, इसका मतलब होता है जन्म यानी कि पैदा होना, और दूसरा वाला जो है BERTH, इसका मतलब होता है सोने की जगह या फिर सीट। जैसा कि आप ट्रेन में या बस में सोने की जगह होती है तो उसको हम बोलते हैं बर्थ। तीसरा वाला पेयर है वेदर। या दोस्तों पहले जो लिखा हुआ है वो भी वेदर बोला जाएगा और दूसरा जो लिखा हुआ है वो भी वेदर ही बोला जाएगा, लेकिन दोनों में डिफरेंस है। पहला वाला है वेदर यानी कि मौसम, जब मौसम के संदर्भ में इसका प्रयोग किया जाए तो हमें पहला वाला प्रयोग करना है, और जब दूसरा वाला जो दिया हुआ है WHETHER, उसका मतलब होता है वेदर यानी कि यदि। जब हम किसी चीज का कंडीशन रखें तब हमें वहां पर प्रयोग करना है WHETHER। Next है एडवाइस और उसके नीचे दिया हुआ है एडवाइस। जी हाँ दोस्तों, पहला वाला जो एडवाइस दिया हुआ वो है ADVICE। जी हाँ दोस्तों, जब नाउन के रूप में इसका प्रयोग हो तब हम प्रयोग करेंगे एडवाइस, और जब वर्ब के रूप में प्रयोग करेंगे तो प्रयोग होगा ADVISE second वाला। इसका मतलब होता है सलाह। पहला वाला है एडवाइस, उसका मतलब होता है सलाह, और दूसरा वाला जो वर्ब है उसका मतलब होता है सलाह देना। नेक्स्ट है स्टोरी। नीचे भी लिखा हुआ है स्टोरी, दोनों को सेम प्रोनाउंस किया जाएगा, लेकिन ऊपर जो लिखा हुआ वो है STORY, means होता है कहानी। जब हम कहानी सुनाते हैं या कहानी के संदर्भ में इसका प्रयोग किया जाएगा तो होगा STORY, और जब STOREY दिया हुआ है इसका मतलब होता है मंजिल। जैसे मकान की एक मंजिल, दो मंजिल, तो वहां पर जो प्रयोग किया जाएगा वो प्रयोग होगा STORY, वहां पर इसका मतलब होता है मंजिल। नेक्स्ट है लेक। या दोस्तों LAKE lake, lake माने होती है झील, और दूसरा है LACK lake, lake माने होता है कमी। जब हम लेक यानी झील के संदर्भ में बात करेंगे तो हमें प्रयोग करना है LAKE lake. जैसे कि there is a lake in Kashmir, तो वहां पर LAKE प्रयोग होगा। और हम बोलेंगे there is a lack of money, तो LACK प्रयोग होगा, क्योंकि हम वहां पर पैसों की कमी बता रहे हैं तो हमें LACK प्रयोग करना होगा। हमारा नेक्स्ट वर्ड है फेयर, FARE, fare. Fare का मतलब होता है किराया। यहाँ दोस्तों जब हम किराए के संदर्भ में बात करेंगे तो हमें FARE प्रयोग करना है। जैसे कि I have to pay the fare, I have to pay the fare माने मुझे किराया देना है, तो वहां पर यूज किया जाएगा FARE। लेकिन हम बोलें कि I want to go to see the fair, तो वहां पर इसका मतलब हो गया मेला। FAIR का मतलब होता है मेला, यानी I want to go to see the fair, मैं मेला देखने जाना चाहता हूं, तो वहां पर हमने यूज किया है FAIR, तो इसका मतलब हो गया फेयर यानी कि मेला। नेक्स्ट है वीक, WEEK। यहाँ जी हाँ दोस्तों, इसका मतलब होता है सप्ताह, यानी कि वीक जो है सप्ताह यानी दिनों के नाम के लिए प्रयोग होगा। और जब वीक, दूसरा वीक का मतलब है कमजोर, जब हम किसी व्यक्ति को कमजोर या किसी चीज की कमजोर की बात करें तो वहां पर प्रयोग होगा WEAK। दोनों बोलने में एक जैसे हैं, लेकिन बोलने में तो एक जैसे हैं पर इनका दोनों का हिंदी का अर्थ जो है वो अलग है। पहले वाले का वीक, वीक माने होता है सप्ताह, और दूसरा वाला है WEAK, week, week माने होता है कमजोर। नेक्स्ट है डिसीज। पहला वाला लिखा हुआ है DISEASE, इसका मतलब होता है बीमारी। जब कोई व्यक्ति बीमार हो या बीमारी की बात करें तो हमें पहला वाला यूज करना है DISEASE। लेकिन जब किसी दूसरा वाला हमारा लिखा हुआ है कि डिसीज DECEASE, इसका मतलब होता है मृत्यु यानी कि मौत। तो जब मौत के संदर्भ में प्रयोग किया जाएगा तो DECEASE। कहीं पर अगर DECEASE लिखा हुआ है, दूसरा वाला लिखा हुआ है, तो इसका मतलब वहां पर कहा जा रहा है मृत्यु के बारे में। और कहीं अगर लिखा हुआ है DISEASE तो इसका मतलब है बीमारी के बारे में बोला जा रहा है। तो दोनों में सेम प्रोनाउंसिएशन है लेकिन स्पेलिंग का डिफरेंस है। अब हमारा आखिरी लास्ट वर्ड है, तीन है इसमें, तीनों का एक ही प्रोनाउंसिएशन। पहला वाला लिखा हुआ है बाई, दूसरा वाला लिखा हुआ है BUY by, और तीसरा वाला लिखा हुआ है बाय। तो तीनों का प्रोनाउंसिएशन लगभग एक जैसा है लेकिन स्पेलिंग में मिस्टेक है। पहला वाला है बाय, उसका मतलब होता है किसी के द्वारा जब कोई कार्य किया जाए तो वहां पर हम प्रयोग करेंगे BY bye. दूसरा वाला है BUY bye, bye का मतलब होता है खरीदना। जब हम कोई चीज खरीदते हैं, परचेजिंग करते हैं, तो वहां पर हम यूज करेंगे BUY bye. और जब हम किसी से अलविदा लेंगे, विदा लेंगे, तो वहां पर यूज किया जाएगा BYE bye. तो तीनों में ये डिफरेंस है, बोलने में तीनों, प्रोनाउंसिएशन में तीनों एक जैसे हैं लेकिन स्पेलिंग डिफरेंस है। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ ऐसे वर्ड्स जो हमें कंफ्यूज करते हैं और नॉलेज ना होने की वजह से हम अपनी स्पीकिंग में या इंग्लिश राइटिंग में मिस्टेक कर बैठते हैं और हमारे सेंटेंस का अर्थ जो है वो कुछ का कुछ निकल जाता है। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर उनको आप शेयर कर देंगे तो उनको भी इस चीज़ की नॉलेज मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के बटन को हिट करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो आज की वीडियो लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो लेक्चर में कुछ नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।